अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। मुझे उम्मीद है कि आप जहाँ भी होंगे अल्लाह ताला की अमान में होंगे। मैं अपना आपका अपना सर Sir Ameer Ali Chandio एक और वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। मैं आप लोगों को नाइन्थ एंड मैट्रिक का कोर्स पढ़ा रहा हूँ इन दिनों। तकरीबन मेरी फोकस ये है, फर्स्ट ईयर की भी मैंने कुछ वीडियोज़ अपलोड की है। तो ये नाइन्थ की न्यू बुक है। <clears throat> मैं आज आप लोगों को ऐसे लिखना सिखाऊंगा, summer and winter vacation, summer and winter, sorry, summer and winter compare and contrast essay है ये। मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्टिव ऐसे तकरीबन समझा चुका हूँ, कुछ रहते हैं एक दो डिस्क्रिप्टिव ऐसे, नैरेटिव ऐसे मैंने दो तीन करवाए हैं। Compare and Contrast essay जो है मेरा ये पहला ऐसे है, ठीक है। ये मैट्रिक नाइन्थ एंड मैट्रिक के कोर्स में है, ये सारे स्पेशली नाइन्थ के कोर्स में है Compare and Contrast essay, matric वाले भी देख सकते हैं। ये नाइन्थ की बुक में ऑलरेडी दिया गया है, autumn and summer, autumn versus spring, sorry. अच्छा, ये ऐसे मैं बता दूं पहले चार नाइन्थ के जो न्यू बुक आई है उसमें चार पैराग्राफ पे हर ऐसे लिखा गया है। पहला पैराग्राफ जो ये वर्सेस Compare and Contrast वाला ऐसे जो है, इसमें दो चीज़ों को Compare and Contrast किया जाता है। पहले पैराग्राफ में आप लोग दोनों के बारे में लिखना है, आप लोगों ने दोनों को डिफाइन करना है, जनरली डिफाइन करना है, फिर दोनों को डिफाइन करना है जो भी टॉपिक हो। दूसरे पैराग्राफ में एक Compare and Contrast में दो चीज़ों को Compare किया जाता है, दो चीज़ों का मुकाबला किया जाता है, या तो उनकी सिमिलरिटीज़ बताई जाती हैं, डिसिमिलरिटीज़ बताई जाती हैं। पहले पैराग्राफ में आप दोनों चीज़ों को जनरली बयान करें, दूसरे पैराग्राफ में एक चीज़ को की सिमिलरिटी, एक चीज़ के बारे में बताएं, और तीसरे पैराग्राफ में दूसरी चीज़ के बारे में बताएं, चौथे पैराग्राफ में कंक्लूड करें। आप ऐसे पढ़ेंगे, ये ये जो यूनिट 3.4 में लिखा हुआ है नाइन्थ की बुक में, एक्सरसाइज नंबर 3 है, तो ये है ऑटम ये वर्सेस स्प्रिंग। जो फर्स्ट पैराग्राफ है, इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये दोनों सीजन सीजन्स के बारे में बताया गया होगा और इन दोनों सीजन्स को इन्होंने बताया होगा। और दूसरा पैराग्राफ ये स्प्रिंग के बारे में होगा, सारा स्प्रिंग के बारे में पैराग्राफ, ठीक है। अच्छा, जो जो चीज़ें स्प्रिंग के बारे में बताई गई हैं उनके अपोजिट ऑटम के बारे में बताई जाएंगी चीज़ें वो सारी। और इस ये है कंक्लूजन इन दोनों के बारे में। मैंने एक ऐसे लिखा है, मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, ये ऐसे लिखने का तरीका भी बताया गया है और ये चार एसेज बताए गए हैं एक्सरसाइज नंबर 4 पे। Summer and winter, pet animal, pet and wild animal, city and village life, good neighbours and bad neighbours. ये रिड्यूस कोर्स में नहीं है, लेकिन आप लोगों को अभी समझने में ऐसे में कोई हर्ज नहीं है। तो मैं Summer and Winter पे ऐसे लिखूंगा, अभी लिख रहा हूँ, और ये तीनों ऐसे बाद में मैं लिखूंगा, ठीक है।
ये तरीका बताया गया है ऐसे लिखने का। अब ऐसे लिखने का तरीका इससे हासिल कर सकते हैं पे, पेज नंबर 69 पे। अच्छा, ये मैंने ऐसे लिखा है, मैंने भी चार पैराग्राफ दिए हैं, देखें, एक, दो, तीन, चार, ठीक है। अच्छा, ये देख लें, मैंने पहले इंट्रोडक्शन दिया है, देखिए मैंने इंट्रोडक्शन कैसे दिया है। इंट्रोडक्शन में मैं जनरली बयान करूंगा टॉपिक को, सीजन्स को जनरली बयान करूंगा, फिर Summer and Winter seasons के बारे में बताऊंगा और फिर लास्ट पे सेंटेंस बताऊंगा कि नीचे मैं क्या दे रहा हूं इन दोनों के बारे में, ठीक है। अच्छा, इंट्रोडक्शन देखिए मैंने कैसे दिया है। This one sentence wise मैं समझा रहा हूँ। There are four seasons in a year, साल में चार सीजन्स होती हैं। ये सेंटेंस दो सें, दो से, ये सेंटेंस जो है, पहला सेंटेंस मैंने बुक में, बुक वाले ऐसे से लिखा है, विंटर बुक वाले ऐसे से लिया है, ये जो विंटर एंड स्प्रिंग के बारे में लिखा गया है। स्प्रिंग कौन कौन सी है सीजन? स्प्रिंग, Summer, ऑटम और एंड विंटर्स, चार सीजन है। The four season, second sentence देखें, the four seasons are like a decoration to the earth, वो डेकोरेट करती हैं अर्थ को, अर्थ का सिंगार है ज़मीन का। It makes the nature more beautiful, nature को और भी खूबसूरत बनाती हैं चार सीजन्स। कभी गर्मी, कभी सर्दी, कभी खिज़ा, कभी बहार, नेचर और भी खूबसूरत लगती है इन चारों सीजन्स में। खूबसूरती का अंदाज़ा लग जाता है हर सीज़न में, हर किस नेचर की खूबसूरती होती है, एंजॉय कर सकते हैं हम लोग फितरत की खूबसूरती को, कुदरत की खूबसूरती को। This one, people's daily, people's daily activities, I E people's की जो डेली एक्टिविटीज़ है, I E wearing of clothes, eating foods and going for recreation और outing depend on the weather. मौसम पे या वेदर या सीज़न, सॉरी यहाँ पे सीज़न भी लिखना था लेकिन वेदर भी लिख सकते हो, कोई मसला नहीं है। डिपेंड करता है वेदर, वेदर पे, ठीक है। जो लोगों की डेली एक्टिविटीज़ होती है, जो खाना खाने की एक्टिविटीज़ या उसके अलावा जो कपड़े पहनने की एक्टिविटीज़ या दूसरी एक्टिविटीज़, बाहर जाने की एक्टिविटीज़ वेदर पे फोकस करती है। अगर वेदर हॉट होता है तो लोग जाते हैं आउटिंग के लिए, अगर वेदर कूल, कोल्ड होता है, कूल होता है तो लोग नहीं जाते हैं आउटिंग के लिए, घर में रहना पसंद करते हैं, आग के करीब रहना पसंद करते हैं। This one, the habits and style of life change as the seasons vary. जैसे ही सीजन्स मुख्तलिफ होती हैं तो हैबिट और स्टाइल भी चेंज हो जाता है इंसान का, इंसान की आदतें और इंसान का रहन सहन भी चेंज हो जाता है सीजन्स के मुताबिक, मौसम के मुताबिक इंसान रहता है। This one, Summer is a hot season. Summer गर्मी का सीजन है, गर्म सीजन है, गर्म मौसम है। Whereas this one, whereas winter is a cold one, जबकि विंटर जो है, सर्दी जो है वो सर्द मौसम होता है। Winter, people, this one, people carry out their daily activities based on the weather. People जो डेली एक्टिविटीज़ कैरी आउट करते हैं, जो डेली काम करते हैं, डेली एक्शन अमल करते हैं, वो वेदर के मुताबिक करते हैं, मौसम के मुताबिक करते हैं। This one, there are, sorry, there are obvious differences between the two seasons in terms of food, clothes and activities. Winter और समर में बिल्कुल साफ जाहिर डिफरेंस है। कौन कौन सी चीज़ों में? फूड, खाना खाने में, क्लॉथ्स एंड एक्टिविटीज़। अब मैं दूसरे पैराग्राफ में, सॉरी, दूसरे और तीसरे पैराग्राफ में ये चीज़ें बयान करूंगा कि सर्दी में ये तीनों चीज़ें कैसे यूज़ होती हैं, गर्मी में ये तीनों चीज़ें कैसे यूज़ होती हैं, इनका मैं Compare and Contrast करूंगा। ठीक है ना, सर्दी, विंटर और समर को इन चीज़ों में मैं Compare and Contrast करूंगा। ठीक है, देखा ना आप लोगों ने, मैंने पहले सीजन्स को बताया है, मैंने पहले जनरली बताया कि साल में कितनी सीजन्स होती हैं और सीजन्स की इंपॉर्टेंस बताई मैंने फिर, और जो लोग जो होते हैं वो सीजन्स कौन कौन से सीजन में कौन कौन सी एक्टिविटी करती हैं कौन से सीजन्स में। फिर मैं Summer and Winter पे आया हूँ और उसके भी मैं पर्टिकुलर पॉइंट्स पे आया हूँ। वैसे तो बहुत सारी एक्टिविटीज़ है, मैं तीन एक्टिविटीज़ पे आया हूँ जो मेन है हमारी, food, clothes are wearing and other activities जो होती है हमारी। ठीक है, तीन करेक्टरिस्टिक्स मैं बयान करूंगा दोनों की। आ जाए दूसरा पैराग्राफ, अब मैं समर को बयान करूंगा। समर में तीनों चीज़ें बयान करूंगा मैं पहले एक पैराग्राफ में। Summer is the hottest season of the year. Summer इस साल की गर्म मौसम है, सबसे ज़्यादा गर्म। This one, the people use cooly things. Cool things भी होता है, कूली भी एडजेक्टिव है। Cooly things in their daily routine. People जो होते हैं, लोग जो होते हैं, वो कूली थिंग्स यूज़ करते हैं, ठंड पहुंचाने वाली थिंग्स यूज़ करते हैं डेली एक्टिविटीज़ में, ताकि गर्मी का असर ना हो इंसान पे। ठीक है, this one, पहले मैं फूड को बयान करूंगा। They eat light food, वो हल्का खाना खाते हैं, गर्म नहीं खाते हैं। They avoid to use hot food like fish, chicken, meat, E T C. वो अवॉइड करते हैं गर्म खाने में को, चिकन भी यूज़ नहीं करते हैं, फिश भी यूज़ नहीं करते हैं, गोश्त भी यूज़ नहीं करते हैं। This one, Sorry, this one, they prefer to eat vegetables, वो वेजिटेबल्स खाना पसंद करते हैं। They use cold drinks and ice cream, वो कोल्ड ड्रिंक्स और आइसक्रीम लेना पसंद करते हैं। In order to keep themselves cold, खुद को ठंडा रखने के लिए, ठीक है। देखो फूड मैंने ये बयान कर दिया, जो गर्मी में कौन सा फूड खाया जाता है। अब ड्रेसेस गर्मी में, Summer में कौन सी पह-, पहनी जाती हैं। The dresses are also, sorry कहाँ गया, this one, the dresses are also used, the dresses are also used but, but लाजमी लिखना, but simple and thick thin dresses use होती हैं, बिल्कुल सिंपल सादा और थिन, बिल्कुल मतलब, अ, ओपन ड्रेसेस, इतने मतलब जैसे कि थिक ड्रेस होती है ना, घुनी जैसे नहीं, ये थिन ड्रेस यूज़ की जाती है। The sleeveless and shorts, the sleeveless, sorry this one, the sleeveless and short dresses are used mostly in the season. गर्मी की सीज़न में, गर्मी की मौसम में स्लीवलेस ड्रेसेस पहनी जाती है। स्लीव मीन उनके बाजू वाला हिस्सा नहीं होता है हमेशा, और शॉर्ट ड्रेसेस, मुख्तसर ड्रेसेस पहनी जाती हैं, बिल्कुल गर्म लेंदी ड्रेसेस नहीं, ठीक है ना। शॉर्ट्स जैसे पहने जाती हैं, छोटे बच्चे जो होते हैं वो, आ, मतलब, आ, शॉर्ट ड्रेसेस पहनते हैं वगैरह वगैरह। उन तो उनकी तो लेग लेस मतलब टांगे भी ज़ाहिर होती है, ठीक है यार। Okay, this one, the people also go for outing. अब ड्रेसेस हो गया, अब आउटिंग, रिक्रिएशन, तीन चीज़ें मैं बता रहा हूँ जो ऊपर मैंने इंट्रोडक्शन में बयान की है। तीन चीज़ें मैं विंटर की बताऊँ, Summer की बताऊँगा, तीन विंटर की बताऊँगा, ये Compare and Contrast करूँगा दोनों में। ब-, टी-, जो लोग होते हैं वो आउटिंग के लिए जाते हैं, बाहर जाते हैं गर्मियों में, ताकि बाहर ठंडी ठंडी कुदरत की हवा ले सकें। Generally greenery and water parks are, greenery park और water parks are the most visiting places और स्पॉट्स, ठीक है। वाटर पार्क और ग्रीनरी पार्क जो है ज़्यादा विजिटेड स्पॉट है Summer में, इन द Summer, ठीक है। स्पॉट्स ड्यूरिंग Summer, Summer के दौरान people try, people try to reduce the hottest temperature of their body. लोग कोशिश करते हैं अपना हॉटेस्ट टेम्परेचर बॉडी का कम करने के लिए, रिड्यूस करने के लिए। वो नहाते हैं पानी में, वाटर पार्क में, ग्रीनरी, हरे दरख्तों के नीचे बैठते हैं, हवा लेते हैं ठंडी ठंडी वगैरह वगैरह। अब मैं विंटर को बयान करूंगा दूसरा। तीन चीज़ें जो मैंने Summer की बताई है, तीन चीज़ें मैं विंटर की बताऊंगा। Food, clothes and recreation, outing के लिए जाते हैं। This one, while winter is the coldest season of the year, जो विंटर है, सर्दी की मौसम है, वो कोल्डेस्ट सीज़न होती है पूरे साल की, ठीक है।
The people use hot things in order to mitigate the coldness. जो लोग हैं वो हॉट थिंग्स यूज़ करते हैं मिटिगेट कोल्डनेस को कम करने के लिए। मिटिगेट मीन रिड्यूस करने के लिए, कम करने के लिए, ठंड को कम करने के लिए लोग हॉट चीज़ें यूज़ करते हैं। देखिए Compare and Contrast, वहाँ पे कोल्ड चीज़ें, कूली चीज़ें यूज़ करते हैं, मैंने वहाँ पे दिया था। यहाँ पे मैंने दिया है हॉट चीज़ें यूज़ करते हैं लोग। ये कोल्ड सीज़न है, वो हॉट सीज़न थी Summer. Winter cold season है, Summer हॉट सीज़न थी। विंटर में लोग हॉट थिंग्स यूज़ करते हैं, Summer में कूल थिंग्स यूज़ करते हैं। देखो पैराग्राफ में हर एक सेंटेंस Compare and Contrast है दोनों में। Compare and Contrast का मकसद ही यही है। They use hot food and drinks, ये दोनों hot food and drink use करते हैं। This one, fish and chicken are often used. Fish, मछली और चिकन यूज़ की जाती है हमेशा, और गर्मियों में चिकन और फिश से अवॉइड करते हैं लोग। This one, tea, coffee and other drinks are used by the people. Tea और कॉफ़ी और अदर जो हॉट ड्रिंक्स होती हैं वो यूज़ करते हैं लोग विंटर में। और उसमें क्या करते थे, ice cream and cold drinks, ठीक है। अच्छा हॉट, अच्छा वियरिंग, ये तो खाना, खाने के फूड पे। अब मैंने देखे वियरिंग मतलब क्लास पे कैसे, hot and thick clothes are used. वहाँ पे cold and thin clothes use, simple and thin clothes use किया जाता है, लेकिन हॉट एंड थिक घने कपड़े यूज़ किए जाते हैं, मोटे कपड़े यूज़ किए जाते हैं। Coats, jackets, jerseys, hats and other types of such clothes are use day and night. दिन रात कोट यूज़ किए जाते हैं जो बिल्कुल थिक होते हैं, गर्म होते हैं, और जैकेट्स यूज़ की जाती हैं, जर्सीज यूज़ की जाती हैं, स्वेटर भी जिसको बोलते हैं, स्वीट मतलब गर्म करने वाला, हेट्स मतलब टोपले यूज़ किए जाते हैं, टोपियाँ टोपले यूज़ किए जाते हैं, और दूसरे किस्म के भी ऐसे क्लॉथ्स यूज़ किए जाते हैं दिन रात। This one, mostly the people prefer to live at home. ज़्यादातर जो लोग हैं वो घरों में रहना पसंद करते हैं, घर में ही रहते हैं। This one, they usually sit around the fire. वो घर में आग के चारों तरफ बैठते हैं, चौधारी चारों तरफ बैठते हैं, खुद को गर्म करते हैं, वार्म करते हैं खुद को। They use hot water, ये बाहर नहीं जाते, आउटिंग के लिए नहीं जाते हैं। देखें गर्मियों में आउटिंग के लिए बाहर जाते हैं, लेकिन घर में बैठा जाते, बैठे जाते हैं, ठीक है। They use hot water while bathing and washing the faces. वो गर्म वाटर यूज़ करते हैं जब वो नहाते हैं और अपना चेहरा धोते हैं। अच्छा लास्ट जो है मैं ये सम अप कर रहा हूँ, कंक्लूजन कर रहा हूँ ऐसे को चार पैराग्राफ में। देखो कैसे सिंपल सिंपल वर्डिंग में मैंने इसे लिख लिया है। आप लोग भी सिंपल वर्डिंग यूज़ करें।
This one style आप लोगों का सिंपल होना चाहिए, लेकिन कनेक्टिविटी लाजमी होनी चाहिए, ऑर्डर होना चाहिए। देखिए ना कनेक्टिविटी मैंने कैसे दी है, देखो इंट्रोडक्शन में बताऊंगा लास्ट में। To sum up, to sum up food, clothes and activities are affected by the two seasons. जो फूड है, क्लास है और एक्टिविटीज़ जो है वो अफेक्ट होती हैं इन दोनों सीजन्स में। अच्छा, Summer and Winter है, जो मैंने बता चुका हूँ ऊपर वाली बातें मैं उनको कंक्लूड कर रहा हूँ। कंक्लूजन में जो आप लोगों ने बॉडी में चीज़ें बताई है उनको कंक्लूड करना है। इंट्रोडक्शन में आप बॉडी में क्या बताने जा रहे हैं वो बताना होगा आप लोगों ने, ठीक है। तो एक से पैराग्राफ दूसरे पैराग्राफ से जुड़ा हुआ होना चाहिए, ये चेन बननी चाहिए, ऐसे ऐसे लिखा हो वो ऐसे बेहतरीन होता है। Okay, summer and winter have their own characteristics. Summer और विंटर की अपनी खसूसियात होती हैं। People try to use various things in the two seasons. लोग यूज़ करते हैं मुख्तलिफ चीज़ें इन दोनों सीजन्स में। As they could enjoy the both seasons happily, ताकि वो एंजॉय कर सकते हैं दोनों, दोनों सीजन्स को एंजॉय कर सकें खुशी से, ठीक है। अब ये देखें कनेक्टिविटी मैंने कैसे रखी है। इंट्रोडक्शन में मैंने जनरल सीजन्स के बारे में बताया है, उसके बाद मैंने बताया है कि ये सीजन्स की अहमियत क्या होती है, मुख्तलिफ सीजन्स होती है। उसके बाद जो है मैंने बताया है कि विंटर और समर सेकेशन, समर सीज़न में वेरिफिकेशन क्या है। लास्ट में मैंने डिफरेंस बताया है कि किन किन चीज़ों में मैं डिफरेंट बताने वाला हूँ। नीचे फूड, मैंने फूड को, क्लास को और रिक्रिएशन को फोकियत दी है। पहले पैराग्राफ में मैंने समर में बताया है कि समर में कौन सा फूड की यूज़ किया जाता है, समर में, अ, रिक्रिएशन कौन सी यूज़ की जाती है, कपड़े कौन से पहने जाते हैं। उसके अपोजिट मैंने दूसरे पैराग्राफ में विंटर में बताया है। विंटर में बिल्कुल अपोजिट बताया है कि जो समर में किया जाता है वो विंटर में नहीं किया जाता। जो समर में फूड खाए जाते हैं विंटर में खाए जाते हैं, लेकिन उनसे ज़्यादातर अवॉइड किया जाता है। जो समर में कपड़े पहने जाते हैं विंटर में उनसे अवॉइड किया जाता है। देखो कंपेयर ऑटोमेटिकली कंपेयर हो रहा है, कंट्रास्ट ऑटोमेटिकली कंट्रास्ट हो रहा है। मैंने जो यूज़ किए हैं उनके अपोजिट में सेंटेंस लाजमी यूज़ करूँगा। ये ऐसे होता है जो ऑटोमेटिकली हो, आप लोग जानबूझ के इंटेंशनली ना करें, ऑटोमेटिकली सेंटेंस बनते जाए। वो लास्ट में मैंने कंक्लूड दिया है कि भाई कंक्लूजन में मैंने बॉडी में क्या दिया है और क्यों अफेक्टेड है इन तीनों चीज़ों से, फूड से एंड रिक्रिएशन से वगैरह वगैरह। तो ये सिंपल ऐसे है, Compare and Contrast का ऐसे ऐसे लिखना बहुत सिंपल होता है। आप लोग सिंपल सेंटेंस यूज़ करें, तीन चीज़ों को आप लोग लाजमी मद्देनज़र रखें। आप लोग लेंथ इस जो ऑर्डर होता है, मतलब एक इंट्रोडक्शन दे रहे हैं तो बॉडी के जो दोस्त पैराग्राफ है उनसे जुड़ते हुए आए, हर सेंटेंस दूसरे सेंटेंस से जुड़ता हुआ है, मुख्तलिफ ना हो एक सेंटेंस, आप एक सेंटेंस और दूसरा दूसरा दे। जैसे कि for example Quaid Azam was the top one of the top barristers of Bombay, ये दे के फिर आप लोग कोई और कायदे आज़म की चीज़ दे दे, Quaid Azam married with an Ratni Bai, अब ये चीज़ दे दे, मेरे कहाँ मैरिज लाइफ कहाँ उनकी बैरिस्टर की ज़िंदगी।
तो ये पैराग्राफ नहीं बनेगा, ये सेंटेंस मुख्तलिफ सेंटेंस बनते जाएंगे। तो उनके बैरिस्टर के बारे में बताएं कि कैसे बैरिस्टर थे, कहाँ कहाँ केसेस लड़े थे वगैरह वगैरह। ठीक है, तो आप लोगों में एक तो कनेक्टिविटी होनी चाहिए ऐसे में, सिंपल सेंटेंस यूज़ करें ऐसे में, ये याद रहे, बॉम्बेस्टिक लैंग्वेज यूज़ ना करें। जहाँ पे जिस नेचुरल सेंटेंस यूज़ करें, जहाँ पे जिस सेंटेंस की ज़रूरत हो वहीं पे वो सेंटेंस यूज़ करें। बिला वजह दूसरा सेंटेंस यूज़ करें खुद की खुद के इंप्रेशन झाड़ने के लिए गलत हो जाता है फिर, ठीक है। और उसके अलावा आप लोगों की जो ऐसे राइटिंग मतलब जो भी है कनेक्टिविटी जो भी आप लिख रहे हैं, स्टाइल आप लोगों का ऐसे का बिल्कुल सिंपल मतलब अच्छा होना चाहिए, जो टॉपिक से मिलना चाहिए। अगर ये टॉपिक Compare and Contrast है तो आपका पूरा ऐसे का स्टाइल Compare and Contrast के मुताबिक होना चाहिए। अगर वो डिस्क्रिप्टिव है तो पूरा स्टाइल डिस्क्रिप्टिव के मुताबिक होना चाहिए। नैरेटिव है तो स्टोरी टाइप ऐसे हो, नैरेटिव के मुताबिक होना चाहिए, ठीक है। तो ये आप लोग माइंड में सोचें तो आप लोगों का ऐसे बेहतरीन लिखेंगे। और ये ऐसे मैंने लिखा है, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ये देखें। स्क्रीनशॉट ना लें तो आप लोग इसको पॉज कर कर के भी लिख सकते हैं प्लीज़। जो कुछ होते हैं यूट्यूब, मुझे व्हाट्सएप पे थोड़ा बहुत जो कहते हैं कि सर नोट्स दें वगैरह, मेरे ऐसे वगैरह उधर उधर लिखे हैं, मैं एक बुक पे नहीं बनाता हूँ, तो प्लीज़ मुझे और भी काम होते हैं, थोड़ा बहुत मैं डिस्टर्ब होता हूँ और ये टारगेट पूरा नहीं कर पाऊँगा फिर मैं, ठीक है। This one screenshot ले सकते हैं आप लोग, थोड़ा व्हाट्सअप से अवॉइड करें मुझे मांगने से प्लीज़, ठीक है। मुझसे कोऑपरेट करें, मैं आप लोगों के साथ कोऑपरेट कर रहा हूँ। Thank you. अगर आप लोगों को ये इससे अच्छा लगा हो Compare and Contrast वाला तो please share my videos and like my channel and subscribe my channel also. Thank you.